जय माता दी दोस्तों, Puja shakti में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है तुलसी जी किस प्रकार से आपकी सभी मनोकामनाओं को जो है पूर्ण कर सकती हैं। तुलसी जी को हिंदू धर्म में बहुत पवित्र माना जाता है। हिंदू मान्यताओं के अनुसार हर घर में तुलसी जी का पौधा होना बहुत ही शुभता का सूचक होता है। सभी घरों में आम ही आपने तुलसी जी का पौधा देखा होगा। तुलसी जी दो प्रकार की आती हैं, राम तुलसी और श्याम तुलसी। जो भी भक्त तुलसी जी की पूजा करता है उनके सामने दीपक जलाता है, सबसे पहले तो विष्णु जी की असीम कृपा दृष्टि मिलती है, श्री कृष्ण जी की असीम कृपा दृष्टि उनके घर पर देखी जाती है, साथ ही साथ उनके पितरों का आशीर्वाद रहता है। नेगेटिव एनर्जीज जो है उनके घर में कभी भी प्रवेश नहीं कर सकती हैं। माना जाता है जो व्यक्ति रोज़ तुलसी जी का सेवन भी करता है, जैसे हम निगल कर सेवन करते हैं, उसका स्वास्थ्य हमेशा अच्छा रहता है। तुलसी जी को भगवान के भोग के लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त माना जाता है। ऐसा कहा जाता है जिस भी भोग में तुलसी जी का दल या तुलसी जी के पत्ते डले होते हैं वो भोजन जो है कभी भी अशुद्ध नहीं होता है, वो ईश्वरीय शक्तियों के ग्रहण करने योग्य माना जाता है। जब भी कभी भी चंद्र ग्रहण या सूर्य ग्रहण होता है, आपने तभी देखा होगा कि हम तुलसी जी के पत्ते पानी में भोजन में डालते हैं केवल उनकी शुद्धता के लिए। जब भी कोई व्यक्ति पूजा पाठ या आराधना करता है कृष्ण जी की या विष्णु जी की, तो तुलसी जी के पत्ते बहुत महत्व रखते हैं। आ, कई जगह पर ये चीज़ें नहीं प्राप्त होती हैं तो तुलसी जी का पत्ता जो है ग्यारह दिन तक अशुद्ध नहीं होता है, यानी कि वो ग्यारह दिन तक ताज़ा माना जाता है। आप गंगा जल छिड़क के इसे ग्यारह दिन तक रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। तुलसी जी में एक जादुई गुण और भी होता है। तुलसी जी मंगल ग्रह के साथ जोड़कर देखी जाती है। वहीं तुलसी जी का आग तत्व यानी कि फायर एलिमेंट माना जाता है। तुलसी जी को अपने जीवन में आप जो है स्थिरता लाने के लिए काफ़ी मददगार साबित कर सकते हैं। तुलसी जी जो है मन को खुश रखती हैं, शांति देखती हैं, साथ ही साथ आपके घर परिवार में जो है एकजुटता बनती है, क्योंकि जो तुलसी जी का पौधा है वो प्रेम का सूचक माना जाता है। जब हम कृष्ण जी को तुलसी दल चढ़ाते हैं या तुलसी जी के पत्ते चढ़ाकर अपने प्रेम विवाह के लिए या प्रेम के लिए मनोकामना करते हैं, पति पत्नी के बीच के रिश्तों के लिए कामना करते हैं, तो बहुत ज़्यादा जो है प्रेम संबंधों में सुधार लेकर आते हैं। अगर आप चाहते हैं कि किसी भी प्रकार का जैसे आपको आकर्षण चाहिए या आप चाहते हैं कि भौतिक सुख सुविधाओं में आपकी किस्मत को आप और ज़्यादा तेज़ करना चाहते हैं, तो कृष्ण जी को या फिर विष्णु जी को लगातार तुलसी जी के दो पत्ते रोज़ सुबह पूजा आराधना के समय आप अर्पण करें। आपके जीवन में सभी प्रकार के भौतिक सुख सुविधाएं जो है आने लगेंगी। घर से नेगेटिव ऊर्जा खत्म करने के लिए सबसे सटीक जो होता है तुलसी जी को माना जाता है। यदि आप घर में चार या पांच पत्ते तुलसी जी के लेकर उनमें पानी के अंदर डालकर और उसके बाद प्रतिदिन आप जो है घर में इसका छिड़काव करेंगे तो आपके जीवन में अपने आप ही जो है नेगेटिव ऊर्जाएं घर के बाहर जाने लगेंगी। ये जो छिड़काव हम करते हैं स्प्रे बॉटल के रूप में कर सकते हैं, या फिर आप एक ऐसा बॉटल बना लीजिए जिसमें आप सूखे हुए पत, जो तुलसी जी के पत्ते होते हैं, गंगा जल थोड़ा सा और पानी डालकर इसको पूरा एक, एक तरीके से आप स्प्रे बना लीजिए और उसके बाद आप डेली सुबह शाम अगर ये छिड़काव अपने घर में करते हैं तो आपके घर में कोई भी नेगेटिव ऊर्जा जो है अपना स्थायी निवास नहीं बना पाएगी। यहाँ तक कि अगर आपके घर में झगड़े भी बहुत ज़्यादा होते हैं तब भी आपको ये जो है प्रयोग करना चाहिए।
अगर मनचाही संतान चाहते हैं आप, जो माता पिता पुत्र या पुत्री के ज़िद्दीपन से भी काफ़ी परेशान हैं, उनके लिए भी जो है ये बहुत सटीक रहेगा कि आप उनको नियंत्रण में कैसे करें या उनको जो है सद्बुद्धि किस प्रकार से करें। तो ऐसी स्थिति में आप जो है अपने घर की पूर्व दिशा में अगर तुलसी जी के पौधे को रख लेते हैं, साथ ही साथ तीन पत्ते किसी न किसी रूप में अपनी संतान को अगर ग्रहण करने के लिए देते हैं, अगर संतान थोड़ी बड़ी होती है तब, अगर छोटी रहती है संतान तो केवल दिशा का प्रयोग करें, यानी पूर्व दिशा में आप तुलसी जी का पौधा रख दीजिए तो बच्चा जो है अपने आप आज्ञा अनुसार चलने लगेगा, व्यवहार करने लगेगा और बच्चे का जो ज़िद्दीपन है वो ख़त्म हो जाएगा। वहीं जो कन्या या पुरुष जो है मनचाहा विवाह करना चाहते हैं तो और योग्य वर की तलाश भी कर रहे हैं, जो माता पिता अपने बच्चों के लिए वर वधू की तलाश कर रहे हैं उनके लिए भी काफ़ी जो है ये वरदान साबित होगा। विलंब भी हो रहा है अगर किन्हीं परिस्थितियों में तो तुलसी जी के पौधे को नित्य जो है जल अर्पण करके आप जो है उनके सामने घी का दीपक जलाएं। गाय के घी का दीपक होना चाहिए, इससे आपको मनचाहा वर मिलता है। साथ ही साथ अगर ये माताएं करती हैं अपनी पुत्री या अपने बेटे के लिए तो उनको मनचाही जो वधू है, जैसे या वो चाहते हैं कि उनको योग्य वर या वधू प्राप्त हो तो वो मिल जाएगी। साथ ही साथ जो मेरे भाई बहन व्यवसाय कर रहे हैं, जॉब कर रहे हैं और चाह रहे हैं कि उनको उन्नति मिले, तो तुलसी जी जो है सबसे पहले तो आपके घर में पॉजिटिविटी लेकर आती है। वहीं अगर आप लगा सकते हैं तो व्यापार स्थल पर भी तुलसी जी का पौधा लगाइए और वहाँ पर जो है उन्हें शाम का दीपक ज़रूर करें, जिससे कि आपके जीवन में जो है उजाला आए। जिन लोगों का व्यवसाय ठीक नहीं चल रहा है ऐसे लोगों को तुलसी जी के पौधे का प्रत्येक शुक्रवार को जो है सुबह सवेरे आपको दो बूंद कच्चा दूध जो है अर्पण करना चाहिए। साथ ही साथ मिठाई का भोग लगाकर ये जो मिठाई है आप किसी सुहान स्त्री को या बच्चों को आप जो है दे सकते हैं प्रसाद स्वरूप। इससे आपके जीवन में आपको सफलताएं मिलेंगी। शुक्र पर्वत जो है आपका बहुत ज़्यादा उच्च का होकर आपके जीवन में सुख सुविधाएं देने लगेगा। मान सम्मान की प्राप्ति चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, जैसे कई बार बहुत सवाल आते हैं कि हम जॉब में हैं और हमें जो है आ, हमारे जो उच्च अधिकारी हैं उनकी तरफ से काफ़ी जो है नेगेटिविटी मिलती है या उन वो काफ़ी जो है उन्हें परेशान करते हैं और कई बार सहकर्मी या उच्च अधिकारी जो है बेवजह परेशान भी करते हैं। ऐसे में क्या करेंगे, ऑफिस में अगर खाली ज़मीन या कहीं गमला हो तो वहाँ पर आप जो है तुलसी जी का पौधा लगा सकते हैं, या फिर सोमवार के दिन तुलसी जी के सोलह बीज को किसी भी सफ़ेद कपड़े में बांधकर सुबह सुबह जो है आप अपने साथ अपनी जो डेस्क की यहाँ पर आप बैठते हैं जो टेबल होगी वहीं पर अगर रख लेते हैं तो इससे आपके सहकर्मी उच्च अधिकारी जो हैं आपको सम्मान देने लगेंगे और आपके जीवन में जो है अपने आप लोगों जो लोग होते हैं वो सहायता के लिए आगे आने लगेंगे। तो ये जो परेशानियां हैं ये अपने आप समाप्त होंगी, साथ ही साथ आपके जीवन में जो है सम्मान की वृद्धि होगी। तो भाइयों और बहनों, आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए मैं आशा करती हूँ आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।